क्वेश्चन टफ बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा लेंथी है, पेशेंस से चीजें समझनी है। पहले मैं आपको पूरा समझा रही हूँ चीजें कैसे हो रही हैं, फिर आपको शॉर्टकट भी बता रही हूँ। जैसे मैं hi everyone, this is Bharti and welcome to my channel Dream Maths. So हमने स्टार्ट किया हुआ है न्यूमेरिकल मेथड, सुपर इजी इसके अंदर मेथड्स होते हैं। हम बहुत सारे मेथड्स कर चुके हैं, जैसे बाइसेक्शन मेथड, रेगुलर फॉल्सी और गॉस एलिमिनेशन लास्ट क्लास में सीख लिया। आज क्या करने वाले हैं, आज इस Gauss Elimination Method की कंटिन्यूशन में एक और टॉपिक है, that is iterative method. Super simple है, ये भी बहुत इजीली कर लेंगे हम। आज करने क्या वाले हैं, बेसिकली बहुत सिंपल सी चीज है, ध्यान से समझना। लास्ट क्लास में क्या किया था हमने, इक्वेशन सॉल्व करनी सीखी थी, एक्स वाई जेड की वैल्यूज निकालनी सीखी थी, सीखी थी ना लास्ट क्लास में। आज की क्लास में हम इन सिस्टम को सॉल्व करेंगे। इनके सॉल्यूशंस पहले से ही दे दिए, 2.8, 1, z equals to 1.8, ये एक्स वाई जेड की वैल्यूज पहले से ही दे दी, लेकिन ये कुछ अच्छी सी नहीं लग रही। 2.8, 1, 1.8, कुछ पूरे पूरे नंबर्स आंसर्स नहीं आ रहे, जैसे 1 2 3 ऐसे आंसर्स नहीं आ रहे। तो हम 2.8, 1.8 ये पॉइंट वाले आंसर्स नहीं चाहिए हमें, हमें पूरे पूरे होल नंबर्स आंसर चाहिए, 1 2 3। तो आज की क्लास में हमें सोल्यूशन पहले से ही दिया गया है, लेकिन इन सोल्यूशंस को अच्छे सोल्यूशंस बनाएंगे। जैसे 2.8 नहीं चाहिए मुझे, तो 3 अच्छा लगता है, तो हम इन सॉल्यूशंस को अच्छा सा सोल्यूशन बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, that is by iterative method. तो आज हम सिस्टम के लिए Iterative Method सीखने वाले हैं। बहुत सिंपल है, बहुत इंटरेस्टिंग भी है, बोरिंग नहीं है कि हम कैलकुलेशंस करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं, नहीं, बहुत सिंपल इंटरेस्टिंग साथ साथ करेंगे। करें स्टार्ट फिर क्लास, चलिए फिर फटाफट से करते हैं, जल्दी से नोटबुक ले आइए, फटाफट से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखते हैं क्या इसकी स्टेटमेंट कैसे आती है। क्वेश्चन में आएगा an approximate solution of the system. ये सिस्टम बोलते हैं जब आपके पास एक से ज्यादा इक्वेशन एक साथ दी जाए, जैसे 1 2 3, तीन इक्वेशन एक साथ दी गई है तो ये सिस्टम बन जाता है। तो वो बोल रहा है approximate solution of the system, कि इसका अप्रोक्सीमेट सोल्यूशन क्या है, is given by 2.8 1 z equal to 1.8। इस सिस्टम का अप्रोक्सीमेट सोल्यूशन दिया गया है 2.8, 1 और 1.8। इसमें कोई दिक्कत? आगे देखो क्या कह रहे हैं, using the iterative method, iterative method use करेंगे, इंप्रूव this solution. भाई ये सोल्यूशन अच्छा सा नहीं लग रहा, पॉइंट्स वाले आंसर नहीं चाहिए मुझे, पूरे पूरे नंबर्स आंसर चाहिए। इन पॉइंट्स वाले आंसर से पूरे पूरे नंबर्स आंसर बना के दिखाओ। हम किससे करेंगे, Iterative Method से करेंगे। तो आज की हेडिंग क्या देनी है, दैट इज Iterative Method सीखने वाले हैं आज। स्टार्ट करें फटाफट से, बहुत ध्यान से करना, इजी है। चलिए फिर फटाफट से पहले देखते हैं। तो सबसे पहला काम इन इक्वेशंस को नेमिंग देते हैं। फर्स्ट इक्वेशन क्या है, 2x plus 2y minus z equal to 6, this is the first equation. Second equation x plus y plus 2z equal to 8, this is the second equation.
थर्ड इक्वेशन नोट करते हैं, एक बार ध्यान से सुनो। कभी भी फर्स्ट जो x है हमारा नेगेटिव नहीं होना चाहिए। जब भी हम गॉस एलिमिनेशन की बात कर रहे हैं कभी भी x नेगेटिव नहीं होना चाहिए। तो कोई बात नहीं, बाहर माइनस कॉमन ले लेते हैं। अगर बाहर माइनस कॉमन लेंगे सबके साइन अंदर चेंज हो जाएंगे, माइनस एक्स प्लस एक्स बन जाएगा, plus three y minus three y बन जाएगा and plus two z minus two z बन जाएगा इज इक्वल्स टू फोर। ये चीज क्लियर है? मुझे ये x नेगेटिव में कभी भी नहीं चाहिए होता Gauss Elimination Method के अंदर। तो सबसे पहले मैंने इसको पॉजिटिव बनाने के लिए पूरे में से माइनस कॉमन ले लिया, ठीक है, ये माइनस बाहर आ गया। अभी माइनस किधर जाएगा? ये यहाँ पे राइट हैंड साइड चला जाएगा। इक्वेशन बनेगी x minus three y minus two z equals to minus four. अगर हम कॉमन निकालते हैं तो हम उसको राइट हैंड साइड शिफ्ट कर सकते हैं, ये माइनस उधर चला जाएगा। So x minus three y minus two z equals to minus four, ये मेरी फर्स्ट थ्री इक्वेशंस आ गई। सबसे इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पे नंबरिंग की है इक्वेशंस की, इसलिए इसमें कोई गड़बड़ नहीं करनी। तो जो आपको इक्वेशंस गिवन थी उसको वन टू थ्री देते हैं, पर क्योंकि मुझे पहले वाला माइनस नहीं चाहिए होता, मैंने नेगेटिव उधर शिफ्ट करके फिर उसको थर्ड नेमिंग दी है। तो जब भी आपको Iterative Method लगाना है सबसे पहले वन टू थ्री नेमिंग देनी है एंड ये मेक श्योर करना है कि सबके साइन फर्स्ट जो भी है आपके पास वेरिएबल वहां पे सबके साइन पॉजिटिव हो। देखो यहाँ पे भी टू एक्स भी पॉजिटिव, एक्स भी पॉजिटिव, यहाँ पे ये एक्स भी पॉजिटिव। चलिए आगे, चलिए फिर आगे चलते हैं। ये रही वो तीन equation, equation number one, two and three. अब आगे चलते हैं, बहुत ध्यान से समझना। अब मैं क्या करने वाली हूं, मुझे पहले से ही सोल्यूशन दिए गए हैं, कौन से कौन से, x की वैल्यू 2.8, y की वैल्यू 1, z इक्वल्स टू 1.8। ये इसके पहले से ही सोल्यूशन है, चाहे अप्रोक्सीमेट सोल्यूशन है बट सोल्यूशन तो है। अगर कोई किसी का सोल्यूशन होता है तो उनकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। मैं दोबारा बोल रही हूं, अगर कोई किसी का सोल्यूशन है तो उनकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। अगर ये x, y, z इसके सॉल्यूशंस हैं तो इसको सेटिस्फाई करेंगे, तो हम यहाँ पे x, y, z की जगह वैल्यूज डाल रहे होंगे, ठीक है। x की वैल्यू हमें क्या दे रखी है सोल्यूशन में, देख लें एक बार, दैट इज 2.8 लिख देते हैं, y की वैल्यू 1 और z की वैल्यू 1.8, कोई दिक्कत नहीं है। अब x की जगह डाल देते हैं दैट इज 2.8, y की जगह डाल देते हैं 1, कहां डाल रही हूं मैं, इक्वेशन नंबर 1 में। इक्वल टू यहाँ पे क्या आएगा, माइनस वन पॉइंट एट। तो आप यहाँ पे मार्क करोगे कि पहले आपने इक्वेशन नंबर 1 2 3 दी, ये बहुत ध्यान से करना, स्टेप नंबर 1 लिख लो, इसको आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। स्टेप नंबर 1 में क्या करना है, जो आपको सॉल्यूशंस दे रखे हैं वहां आप पुट कर दोगे जो आपने 1 2 3 इक्वेशंस बनाई है। क्लियर है चीज? ये मैंने सोल्यूशन में पुट किया, देखो ध्यान से, x की जगह 2.8, y की जगह 1, z की जगह 1.8, राइट। राइट हैंड साइड में 6 नहीं लिखना, यहां पे राइट हैंड साइड पे 6 नहीं लिखना, सिर्फ लेफ्ट हैंड साइड में x, y, z की जगह सॉल्यूशंस पुट करने हैं। सिमिलरली सेकंड इक्वेशन में भी डाल दो, x की जगह क्या है, दैट इज 2.8, Y की जगह क्या है वन और टू जेड है यहाँ पे, two into one point eight, x की जगह x, y की जगह y, z की जगह z, मैंने सेकेंड इक्वेशन में भी डाल दिया। राइट हैंड साइड फिर से नहीं लिखी। सिमिलरली थर्ड इक्वेशन में भी डाल देंगे, x की जगह two point eight minus three into y that is one minus two z minus two into z की वैल्यू कितनी है वन पॉइंट एट। फिर से हम राइट हैंड साइड नहीं लिख रहे होंगे। क्लियर है चीज? सबसे पहला काम इक्वेशंस को नंबरिंग देनी है, नेगेटिव यहां से हटा के दिए मैंने नंबरिंग। उसके बाद आपने स्टेप नंबर वन देना है। स्टेप नंबर वन में क्या करना है, जो आपको सोल्यूशन दे रखे हैं अप्रोक्सीमेट, इन इक्वेशंस के अंदर पुट करने हैं। चले आगे, सिंपल है ना। अब आगे देखो, राइट हैंड साइड ये नोट नहीं करनी, राइट हैंड साइड हम वो चीजें नोट करेंगे जो हमें इन्हें सॉल्व करके मिलेगा। सॉल्व करके बिल्कुल देखो टू इंटू टू पॉइंट एट, अभी कैलकुलेटर निकालो, मैं भी ले रही हूं, हम साथ में करते हैं, ठीक है। जैसे मेरे पास है यहाँ पे two into two point eight, that will be two point eight को आप टू से करोगे, दैट विल बी फाइव पॉइंट सिक्स, ठीक है, five point six plus two minus one point eight. आप five point six plus two minus one point eight करोगे, दैट विल बी हमारे पास फाइव पॉइंट एट आ जाएगा। तो ठीक है, तो हमारी राइट हैंड साइड क्या बन गई, हम सिर्फ राइट हैंड साइड में फाइव पॉइंट एट लिखेंगे। तो जो आपने लेफ्ट हैंड साइड में वैल्यूज पुट की हैं उनको सॉल्व करके जो आंसर आएंगे वो हम राइट हैंड साइड में लिख रहे होंगे। समझ आई चीज? पहले एक्स वाई जेड वैल्यूज डाल दी, बिल्कुल सही। उसके बाद आपने इनको सॉल्व करके जो आंसर है वही राइट हैंड साइड में लिखना है, ये वाली वैल्यूज राइट हैंड साइड में नहीं लिखनी है। क्लियर है चीज? फटाफट से इसको भी कर लेते हैं। टू इंटू वन पॉइंट एट कितना हो जाएगा, two into one point eight is three point six, तो यहां लिख देती हूँ थ्री पॉइंट सिक्स। क्या बनेगा ये, two point eight plus one plus three point six, जल्दी से कर लेते हैं, plus two point eight plus one, answer will be seven point four. तो इसकी राइट हैंड साइड बन जाएगी सेवन पॉइंट फोर। समझ आई चीज? राइट हैंड साइड आपने एज इट इज नोट नहीं करनी, इनसे निकालनी है। टू पॉइंट एट माइनस थ्री, अब two into one point eight three point six होता है, इसको सॉल्व कर लो। Two point eight minus three minus three point six, answer will be minus three point eight. ये मेरे पास बन गई। इन इक्वेशंस को हम नेमिंग देंगे। ये जो मैंने की है ना कैलकुलेशंस, ये आपको शो नहीं करनी, आपको सीधा राइट हैंड साइड वैल्यूज लिखनी है, ये आपको कैलकुलेशंस शो नहीं करनी है। अभी वन टू थ्री इक्वेशन बनी थी, this is the fourth equation, this is the fifth equation, this is the sixth equation. इसमें कोई दिक्कत, पहले वन टू थ्री इक्वेशंस बनाई, फिर पुटिंग करके वैल्यूज को मैंने फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ इक्वेशन बना ली। क्लियर है चीज? चले आगे, यहां तक कोई दिक्कत? स्टेप नंबर वन क्लियर है। Now moving to step number two. बहुत सिंपल चीजें हैं, करते जाओ, बहुत आराम से चीजें समझ आएंगी। प्लीज सिर्फ देख के नहीं समझ आएंगी, साथ साथ काम करो तभी अच्छे से क्लियर होगा।
नाउ स्टेप नंबर टू में क्या करना है, आप देखो इक्वेशन वन और फोर में कोई रिलेशन है? बिल्कुल, इक्वेशन फोर इक्वेशन वन से ही बनी है, उसमें ही तो वैल्यू डाली थी मैंने, तभी तो इक्वेशन फोर बनी। तो हम क्या करेंगे, ध्यान से देखना, इक्वेशन वन में से फोर माइनस करेंगे, बहुत ध्यान से देखना। सिमिलरली टू और फाइव में कोई रिलेशन है? बिल्कुल, टू में ही वैल्यूज डाली तभी मेरे पास फिफ्थ इक्वेशन बनी है, तो मैं टू में से फाइव माइनस करूंगी। बहुत ध्यान से देखना, ऐसे मेरे पास और तीन इक्वेशंस आ जाएंगी, ध्यान से देखना। पहले मैंने क्या करना है, इक्वेशन वन में से इक्वेशन फोर माइनस करनी है, इक्वेशन टू में से इक्वेशन फाइव माइनस करनी है। सिमिलरली इक्वेशन थ्री में से भी मैं सिक्स माइनस करूंगी, इसमें कोई दिक्कत? इक्वेशन थ्री में से भी क्या माइनस करूंगी, सिक्स माइनस करूंगी। तो स्टेप पहले तो क्या था, नंबरिंग देनी, वो कोई स्टेप में हम काउंट नहीं करते। फिर स्टेप नंबर वन, आपने जो सोल्यूशन दे रखे उसमें पुटिंग करके राइट हैंड साइड्स बना के इक्वेशन को नेमिंग देना है four five six. Now moving to step number two, अब इक्वेशन फोर बनी कैसे, वन से बनी, तो इक्वेशन वन को हम इक्वेशन फोर से माइनस करेंगे। देखो कैसे करेंगे, इक्वेशन वन क्या है, two x plus two y minus z. अब इक्वेशन फोर क्या है, ये रही minus two into two point eight, यहाँ पे ब्रैकेट लगा लेते हैं, जब भी माइनस होता है ब्रैकेट लगता है, plus two into one minus one point eight, left hand side left hand side से माइनस होगा, right hand side right hand side से। आप कहोगे मैम इसमें आर वन are to नहीं निकालने, नहीं अभी नहीं निकालने आर वन are to, अभी सिंपल प्रोसेस कर रहे हैं। पहले फोर फाइव सिक्स इक्वेशन बनानी है और वन में से फोर माइनस करना है, ये चीज क्लियर है। चले आगे, अब देखो ध्यान से, जैसे मैंने लेफ्ट हैंड साइड में किया ऐसे राइट हैंड साइड में कर दो। लेफ्ट हैंड साइड में था कर दिया, राइट हैंड साइड में क्या था, यहाँ पे सिक्स था, six minus five point eight. Left hand side में भी वन माइनस फोर किया, इक्वेशन वन में से इक्वेशन फोर माइनस किया, राइट हैंड साइड में पहले इक्वेशन वन का सिक्स आएगा, फिर इक्वेशन फोर का फाइव पॉइंट एट आएगा। यहां तक कोई दिक्कत है? चले आगे, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं, पक्का? अब आगे चलते हैं। मैंने यहाँ पे पहले ही नोट कर लिया, जो मेरे पास ये बने थे ना इक्वेशन माइनस करके, वो मैंने एज इट इज यहाँ पे लिखी, ठीक है। अब आगे देखो ध्यान से, अब मैं माइनस अंदर लेके जा रही हूँ, two x plus two y minus z, ये माइनस अंदर जाएगा, minus two into two point eight बन जाएगा, ये माइनस अंदर जाएगा, इस प्लस को भी माइनस में चेंज कर देगा, माइनस टू इंटू वन, ये वाला माइनस इस माइनस को प्लस में चेंज कर देगा, plus one point eight equal to six minus five point eight. ध्यान देना इस चीज का, जब माइनस अंदर जाता है सबके साइन चेंज होते हैं, ये प्लस वाला माइनस बन गया, ये प्लस माइनस और ये माइनस प्लस बन गया। क्लियर है चीज? आगे बहुत ध्यान से देखना, अगर ये एक इक्वेशन को माइनस करने आ गया ना आपको वन माइनस फोर, बाकी दो भी अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखो आपने क्या करना है, बहुत ध्यान से, ये तीन एक साथ थी और एक ये तीन एक साथ थी, है ना, देखो ये तीन एक साथ थी और ये तीन एक साथ थी ना, बहुत ध्यान से समझना।
आपने क्या करना है, इनकी पेयरिंग करनी है। कैसे पेयरिंग करनी है, बहुत ध्यान से। जैसे ये टू एक्स, ये x की वैल्यू डालने से ही बना है, x की वैल्यू क्या थी 2.8, इनको एक साथ लिखना है। Two x minus two into two point eight, ये x की वैल्यू डालने से ही बना x की 2.8। अगला देखो, नेक्स्ट की पेयरिंग इसके साथ, क्योंकि y की वैल्यू क्या थी 1, तो y की पेयरिंग 1 वाले के साथ करेंगे, इसको साथ में लिखेंगे, plus two y minus two into one. कुछ नहीं कर रहे, अरेंजमेंट कर रहे हैं, उनको साथ में लिख रहे हैं जिनकी वैल्यूज पुट की गई है। x की वैल्यू 2.8 थी तो x को 2.8 वाले के साथ लिख दिया मैंने। देखो x को 2.8 वाले के साथ लिखा, कुछ नहीं किया, माइनस के साथ ही लाई हूं इधर, कोई साइन चेंज नहीं कर रही, बस x वाले को 2.8 के साथ लिख रही हूं, y वाले को 1 के साथ लिखा, 2y minus two into one. आगे देखो ये क्या है, माइनस जेड, ठीक है, माइनस जेड प्लस 1.8, ये 1.8 z की वैल्यू थी, z को z की वैल्यू वाले के साथ रख दिया, ठीक है, is equals to six minus five point eight, that is zero point two. आगे चलते हैं, बहुत ध्यान से देखना, यहां से 2 कॉमन ले लो, क्या लोगे 2 कॉमन, इसका शॉर्टकट भी बताऊंगी और आंसर चेक करना भी सिखाऊंगी, लेकिन आपको ये चीज पहले सीखनी पड़ेगी, इसके बिना काम नहीं चलेगा, ये आपको पहले सीखना पड़ेगा, ठीक है। That will be 2 common लिया, अभी चेक करने का वे भी बताऊंगी कि आप लास्ट में अपना आंसर चेक कर पाओ। यहाँ पे 2 कॉमन लिया, अंदर बचेगा x minus two point eight, right. यहाँ से 2 कॉमन लिया, अंदर क्या बचेगा y minus one, ले लेते हैं। यहां से क्या कॉमन ले सकते हैं, ध्यान से देखो, अब यहां से देखो, यहां से कुछ कॉमन तो आ नहीं रहा, तो माइनस कॉमन ले लेते हैं, z plus और ये प्लस वाला माइनस में बन गया इक्वल्स टू 0.2। बहुत सिंपल सी चीज की मैंने, पहले x की, जैसे x को 2.8 वाले के साथ रखा क्योंकि x की वैल्यू 2.8 थी, फिर y की वैल्यू 1 थी, y को 1 वाले के साथ रखा, कुछ नहीं किया, साइन वही रहे जो थे, लेकिन अरेंजमेंट कर दिया मैंने। फिर z को 1.8 वाले के साथ रखा, minus z plus 1.8 equal to 0.2, correct है। आप ध्यान से देखो, अब आपने क्या करना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, अब आपने वैल्यू देनी है। ये जो ब्रैकेट में आ रहा है इसका नेम XE रख देंगे, यहाँ पे इसका नेम YE रख देंगे और यहाँ पे इसका नेम ZE रख देंगे। That is two X E plus two Y E minus Z E, ये आपके पास इक्वल टू 0.2, ये आपके पास इक्वेशन नंबर 7 आ गई। बहुत ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से। पहले 1 2 3 इक्वेशन कौन सी थी जो हमें आपके पास क्वेश्चन में दे रखी थी, फिर वैल्यूज पुट करने के बाद एक्स वाई जेड की मेरे पास फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ इक्वेशन आई, ठीक है। एक ये मेरे पास 3 इक्वेशन का सेट, एक ये 3 इक्वेशन का सेट। फिर मैंने क्या किया, 1 माइनस फोर किया है ना, 1 माइनस फोर किया इक्वेशन, उससे भी एक इक्वेशन बनी जिसका नाम सेवंथ इक्वेशन रखा। यहाँ पे हमने कुछ वैल्यू जैसे एक्स पॉइंट जो भी मेरे पास ब्रैकेट में आया उसका नाम X E Y E Z E रखा। तो मेरे पास इक्वेशन बन गई, देखो two X E और क्या बनेगा, plus two Y E minus Z E. अब आप सोच रहे होंगे मैम ये कैसे पता लगेगा कि ब्रैकेट में क्या रखना है, अभी बताती हूँ, बहुत सिंपल सी चीज है। अगर आप ध्यान से देखो इक्वेशन पहली फर्स्ट इक्वेशन क्या थी, two x plus two y minus z equal to six. देखो फर्स्ट इक्वेशन नोटबुक में लिखी है, देखो फटाफट से देखो लिखी हुई है, हाँ जी लिखी हुई है। देखो ये सेम बनती है, two x two y z, बस सारे एक्स वाई जेड की जगह ई आ गया। फिर आप कहोगे मैम इतना बड़ा प्रोसेस करने की क्या जरूरत है, सारे x की जगह x ही, y की जगह y, z की जगह z ही लिख देते हैं, पर हमें फिर राइट हैंड साइड का पता नहीं लगेगा क्या लिखना है, इसलिए प्रोसेस पूरा करना है। आप माइनस करोगे वन माइनस फोर, एंड में इक्वेशन यही बनेगी जो फर्स्ट थी, बस x E Y E Z E आ जाएगा। राइट हैंड साइड हमें पता लग जाएगी क्या आनी चाहिए एग्जैक्ट। समझ आ गई चीज? तो आप ये भी कर सकते हो। यहाँ पे तो आपको बहुत इजीली पता लगा कि सिक्स माइनस फाइव पॉइंट एट करना है, ठीक है, जीरो पॉइंट टू लिख दिया। उसके बाद आप देखोगे जब सारी सॉल्विंग कर लोगे आपके पास वही इक्वेशन बनेगी जो फर्स्ट इक्वेशन थी, बस x की जगह x ही, y की जगह y, z की जगह z ही आ गया। क्लियर है चीज? तो मेरे पास क्या बन गई, टू एक्स ई प्लस यहाँ पे क्या था, that is two y E minus Z E equal to zero point two. बहुत सिंपल है, ध्यान से देखना। आपको लग रहा होगा कि मैम इतना लंबा टफ है, नहीं है, बहुत ईजी है। यहां से आप ये भी नोट करोगे कि X E Y E Z E है क्या। एक्स ई मेरे पास आया है, दैट इज क्या था, x माइनस टू पॉइंट एट लिख देते हैं। वाई ई क्या आता है, that is y minus one. Z E क्या होता है, that is z minus zero point eight. बहुत ध्यान से समझना, ये वही सारी वैल्यूज हैं जो आपको क्वेश्चन में एक्स वाई जेड में दी गई थी। ध्यान से देखो, X E is x minus two point eight, Y E y minus one. X की वैल्यू टू पॉइंट एट दी गई थी तो X E is x minus two point eight. Y E की वैल्यू क्या थी, वाई माइनस वाई की वैल्यू क्या थी, वन, तो Y E equal to y minus one. Z E, Z की वैल्यू क्या थी मेरे पास, zero point sorry one point eight आएगा ना यहाँ पे, तो जेड ई क्या होगा, जेड माइनस जो मुझे अप्रोक्सीमेट सोल्यूशन दिया गया था। ये मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया। अब मैं आपको शॉर्टकट मेथड से भी बताऊंगी कि आप ये इक्वेशंस कैसे बना सकते हो। स्टार्ट करूं शॉर्टकट मेथड से, ये समझ आ गया पहले से। आपने इक्वेशन नंबर वन माइनस फोर किया, सॉल्व करने के बाद आपने देखा कि कैसे हम ये इक्वेशंस बना सकते हैं। अब शॉर्टकट मेथड से बताती हूँ, बहुत सिंपल। अब शॉर्टकट मेथड से देखो, मुझे क्या करना है, सेकंड माइनस फिफ्थ इक्वेशन करनी है, ठीक है। वो सारा बहुत बड़ा सा प्रोसेस हो जाएगा, x plus y plus two z minus यहाँ पे आएगा that is two point eight minus one plus two into one point eight, ये आएगा मेरे पास, है ना, यहाँ पे प्लस आएगा, ठीक है, ये मेरे पास बन रहा होगा। और इज इक्वल्स टू यहाँ पे बनेगा that is eight minus seven point four. ये इक्वेशंस माइनस करके आएगा। तो क्या मैं पूरी इसकी कैलकुलेशंस करूं, पूरा सॉल्व करूं? कोई जरूरत नहीं है। आपको पता है ये आपकी सेकंड इक्वेशन थी, so answer will be X E plus Y E plus two Z E और राइट हैंड साइड में eight minus seven point four zero point six लिख दो। बस इससे ज्यादा आपने कैलकुलेशंस नहीं करनी। पहले वाले की मैंने आपको पूरी कैलकुलेशंस बताई, ये आपका शॉर्टकट मेथड से निकल गया, बहुत इजी निकाल सकते हो। जो आपके देखो आपने जो यहाँ पे निकाली सेवंथ इक्वेशन, वो कैसे निकली थी, वन माइनस फोर करके, तो आपने वन वाली सेम इक्वेशन लिख दी, बस एक्स की जगह एक्स ई, वाई की जगह वाई ई और जेड की जगह जेड ई आ गया, राइट। लेकिन अब अगली इक्वेशन में टू माइनस फाइव है तो पूरी कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, आप टू वाली पूरी इक्वेशन लिख दो, बट x की जगह एक्स ई, वाई की जगह वाई, z की जगह जेड ई लिख दो, राइट हैंड साइड में माइनस करके आंसर लिख देना, दैट इज 0.6। ठीक है, एक्स ई होता क्या है, एक्स में से वो वैल्यू माइनस करना जो आपको सोल्यूशन के लिए दी गई है। वाई क्या होता है, वाई में से वो वैल्यू माइनस करना जो आपको सोल्यूशन के लिए दी गई है। सिमिलरली जेड ई, जैसे हमने सेवंथ बना ली वैसे हम एट्थ भी लिख देते हैं। एट्थ मेरे पास क्या बनी है, that is X E plus Y E plus two Z E लिख देते हैं। X E plus Y E plus two Z E is equals to zero point six. इतने शॉर्टकट से निकल सकती है। ठीक है, अगला देखते हैं। अगली क्या करनी थी, थर्ड में से हमें सिक्स्थ माइनस करनी थी। ठीक है, लिख देते हैं। थर्ड क्या थी, x minus three Y minus मेरे पास क्या था, टू जेड था, लिख देते हैं। यहाँ पे माइनस करेंगे, x कितना था, लिखना तो आपने पूरा है, चाहे आगे हम शॉर्टकट लगा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे लिखने आपने पूरी है कि इस इक्वेशन में से मैं ये इक्वेशन माइनस कर रहा हूँ। ठीक है, x की वैल्यू क्या थी, 1.8 के 2.8 थी, 2.8 थी। Y3 की यहाँ पे y की वैल्यू 1, 2 इंटू वन पॉइंट एट, ये मैंने सिक्स्थ इक्वेशन लिखी है। देखो सिक्स्थ इक्वेशन थी ना यहाँ पे, यही लिखी है मैंने। ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा, minus four plus three point eight, दो माइनस होते हैं ना, minus four minus minus three point eight करोगे ये प्लस बन जाएगा। देखो यही तो करते हैं, इक्वेशन थर्ड में से इक्वेशन सिक्स्थ माइनस हो रही है, तो minus four minus minus three point eight वो प्लस बन जाएगा। ठीक है, इजी है, चले आगे। अब इसको पूरा सोल्व करने के देखने की जरूरत नहीं है, सिंपल जो आपकी थर्ड इक्वेशन है, x की जगह xc, y की जगह y डाल दो, xc minus three Y E minus two Z E is equals to, यहाँ पे क्या वैल्यू बनेगी, that is minus three point eight और four, that is zero point two आ जाएगा। तो लास्ट इक्वेशन क्या बनी, xc minus three Y E और यहाँ पे क्या बनेगा, minus two Z E equal to minus two Z equal to zero point two, ये आपके पास बन गया है ना। सिंपल इन सारी इक्वेशंस में x C, Y E, Z E होता क्या है, x में से वो वैल्यू माइनस कर दो जो आपको x का सोल्यूशन दी गई है 2.8, y में से y वाला सोल्यूशन 1 और z में से z वाला माइनस वन पॉइंट एट। ठीक है, तो xc क्या होगा, x में से सोल्यूशन क्या था x वाला, दैट इज 2.8, यहाँ पे 2.8 माइनस हो गया। क्लियर है चीज? This is seventh, eighth and ninth equation. यहां तक अगर क्लियर है तो क्वेश्चन कंप्लीट है, मतलब उसके बाद तो बस थोड़ा सा गॉस एलिमिनेशन लगाना है, बट यहां तक इक्वेशन आपको अच्छे से समझ आनी चाहिए। यहां तक क्लियर है पक्का? देख लो। चलें आगे। अब बहुत सिंपल है। अब हम इस सेवंथ, एट्थ और नाइन्थ इक्वेशन को गॉस एलिमिनेशन से सॉल्व करने वाले हैं ताकि हमें X E, Y E, Z E की वैल्यू मिल जाए। उन X E, Y E, Z E को हम यहां डालेंगे, हमें एक्स की वैल्यू मिल जाएंगी, अच्छे वाली, इंप्रूव्ड वाली। ठीक है, लगाएंगे Gauss elimination seventh, eighth, ninth equation पे, जल्दी से लगाते हैं आर वन आर टू पे। मैं फटाफट से इसको नोट करती हूँ, फिर गॉस एलिमिनेशन लगाते हैं। This is seventh equation, eighth and ninth. ठीक है, अब आगे चलते हैं, बहुत ध्यान से देखना। सबसे पहले क्या निकालते हैं, आर वन निकालते हैं। आर वन कैसे निकलता है, जब हम पहली दो इक्वेशंस को कंसीडर करते हैं, तो कंसीडर कर लेते हैं, that is equation seventh and eighth. ठीक है, आर वन कैसे निकलता है, कोफिशिएंट ऑफ एक्सी है ना, एक्सी लिख देते हैं इन इक्वेशन एट्थ, ऊपर बड़ी वाली इक्वेशन आती है, upon coefficient of XC in equation in seventh, ऊपर बड़ी वाली इक्वेशन, नीचे छोटी वाली इक्वेशन। एट्थ में क्या है कोफिशिएंट वन, सेवेंथ में कितने है two, that is one by two. So R one की वैल्यू कितनी आ गई, वन बाई टू आ गई। फिर क्या करते थे, इक्वेशन बड़े वाली पहले लिखते थे, equation eight minus R one, equation number nine, same बिल्कुल वैसे ही सॉल्व करना है। करें फिर इक्वेशन एट की लेफ्ट हैंड साइड देखो, दैट इज क्या है, X E plus Y E plus two Z E minus R one, R one कितना दिया हुआ है वन बाई टू। अब डाल दो equation number seventh, two X E two Y E minus Z E. ऐसे ही लेफ्ट हैंड साइड जैसे कि ना वैसे राइट हैंड साइड करेंगे, zero point six minus one by two zero point two. देखो एट्थ की मैंने जीरो पॉइंट सिक्स उठाया, minus R one minus one by two into zero point two, इसमें कोई दिक्कत, इसको ही आगे सॉल्व करेंगे। अब ध्यान से देखना, बहुत सिंपल है, that is X E plus Y E plus two Z E. ठीक है, वन बाई टू अंदर जाएगा, that will be minus X E, ये जब टू अंदर जाएगा टू से टू कैंसिल होगा, माइनस एक्स ई बचेगा, सिमिलरली माइनस वाई ई बचेगा और plus Z E by two. कुछ नहीं किया, सिंपल माइनस वन बाई टू को अंदर मल्टीप्लाई किया। और यहाँ पे zero point six minus zero point two by two, that will be कितना आ जाएगा, zero point six minus zero point one आ जाएगा। जब जीरो पॉइंट टू को टू से डिवाइड करोगे जीरो पॉइंट वन आएगा। ठीक है, एक्सी से एक्सी कैंसिल हो रहा है, यहाँ पे बाय चांस वाई भी कैंसिल हो रहा है, कर देते हैं, हमारा क्वेश्चन इजी हो जाएगा। Two Z E plus Z E by two equals to zero point six minus zero point one, that will be कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव। यहाँ पे देखो two Z E plus Z E by two, Z E common ले लो, Two plus one by two. वैसे यहाँ पे हमेशा एक एक्स ही कैंसिल होता था, हमारे पास एक इक्वेशन बचती थी, बट यहाँ पे बाय चांस वाई भी कैंसिल हो गया, बहुत अच्छी बात है, सिर्फ जेड ई बच गया, हमें जल्दी से जेड ई की वैल्यू मिल जाएगी, हमारा क्वेश्चन सॉल्व करना इजी हो जाएगा। ठीक है, अगर नहीं होता वाई कैंसिल, एक इक्वेशन बनती वाई जेड ई में, हम उसको अगला नंबर दे देते कोई। ठीक है, अब आगे देखो, यहाँ पे एलसीएम लेंगे, that will be five by two आ जाएगा और यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव। आगे चलते हैं, बहुत सिंपल है, बहुत इजीली कर लेंगे। ये मैं रब कर दूं इसको। So we are left with Z E five by two equal to zero point five. So Z E is equals to, ये उधर जाके क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएंगे, जो नीचे है टू वो ऊपर चला जाएगा और जो फाइव ऊपर है वो नीचे आ जाएगा। ये लो फाइव नीचे रख दिया। Z E is equals to, अब कैलकुलेटर से फटाफट करते हैं, zero point five into two that will be one और one by five, one by five निकाल लेते, that will be zero point two. तो एक जेड ई की वैल्यू मुझे मिल गई that is zero point two. इसमें कोई दिक्कत है तो बताओ। वैसे तो आर वन से एक इक्वेशन मिलती है, बट बाय चांस यहाँ पे मेरे पास एक्स ई भी कैंसिल हो रहा है, वाई भी कैंसिल हो रहा है, तो सिर्फ जेड ई बचा। तो जेड ई की वैल्यू हमें मिल गई सिर्फ और सिर्फ आर वन की हेल्प से। चले अब are to पे, हमें आर वन are to पे जाना होता है ना, जब तक हम मुझे तीनों ना मिल जाए, मुझे एक्स ई भी चाहिए, वाई भी, जेड ई, अभी तो जेड ई निकला है, जब तक तीनों ना निकल जाए तब तक मैं अपना आर वन are to निकालती रहती हूँ। फटाफट से निकालते हैं, अब are to निकालते हैं। अब क्या करते हैं, कंसीडर करेंगे इक्वेशंस कौन सी, that is ये seventh eighth ninth, seventh eighth से काम हो चुका है, तो अब कंसीडर करेंगे सेवंथ एंड नाइन्थ इक्वेशन। जैसे हमारे पास फर्स्ट सेकंड थर्ड नेमिंग देते थे, तो पहले फर्स्ट सेकंड कंसीडर करते थे, फिर फर्स्ट एंड थर्ड कंसीडर करते थे। इसी तरह इसमें भी पहले फर्स्ट टू फिर फर्स्ट और लास्ट कंसीडर करते थे, यही सीखा था ना लास्ट क्लास में। इसमें भी पहले हमने फर्स्ट सेकंड कंसीडर कर दी, आर वन निकाल लिया, इसकी हेल्प से हमें जेड ई मिल गया था। अब हम फर्स्ट एंड लास्ट मतलब सेवंथ और नाइन्थ कंसीडर करेंगे, तो कोफिशिएंट ऑफ are to कैसे मिलेगा, coefficient of X E in equation number nine, बड़े वाले नंबर वाली इक्वेशन ऊपर आती है, upon coefficient of X E in equation किसमें आएगी, that is in seventh one, हमने सेवंथ ले रखी है। ठीक है, नाइन्थ में कितना एक्स ई का वन, सेवंथ में कितना है टू, तो मेरे पास are to कितना आ गया वन बाय टू। ठीक है, उसके बाद क्या करते थे, इक्वेशन नंबर सेवंथ नहीं, सबसे पहले बड़ी वाली equation, equation number nine minus R two equation number seven. ठीक है, अब करते हैं, बहुत इजीली हो जाएगा, बहुत इजीली हम कर लेंगे, जल्दी से करते हैं। अब equation number ninth minus one by two equation number seventh, मेरे से भी पहले करो फटाफट से, फिर आंसर मैच करना। X E minus three Y E minus two Z E, no problem, इसकी लेफ्ट हैंड साइड ले ली, minus one by two two X E plus two Y E minus Z E.
Is equals to minus zero point two minus यहाँ पे one by two into zero point two, कुछ नहीं किया जैसे उसने बोला। Equation number nine minus R two, R two की जगह one by two, equation number seven, वही सारी वैल्यूज पुट करी। पहले वो सारा काम लेफ्ट हैंड साइड पे किया, फिर वो सारा काम राइट हैंड साइड पे किया। अब ये ब्रैकेट खोलते हैं, अंदर वैल्यूज लिखते हैं, फटाफट से सॉल्विंग करते हैं, बहुत इजीली क्वेश्चन हो जाएगा। बिल्कुल लास्ट स्टेप, जैसे ही X E Y E Z E मिला क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा बहुत इजीली। आगे देखो, X E minus three Y E minus यहाँ पे टू जेड ई, ठीक है, यहाँ पे माइनस एक्स ई, ये माइनस अंदर जाएगा, टू से टू कैंसिल होगा, one by two into two X E रह जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे वाई ई रह जाएगा और आगे बचेगा plus Z E by two. Right hand side पे माइनस जीरो पॉइंट टू, यहाँ पे माइनस जीरो पॉइंट वन। आप जीरो पॉइंट टू को टू से डिवाइड करोगे जीरो पॉइंट वन आएगा, राइट। एक्स ई से एक्स ई कैंसिल हो जाएगा। बहुत साथ साथ कैलकुलेशंस करो, बहुत अच्छे समझ आएंगी। Minus three Y E minus Y E minus minus plus three और वन फोर, साइन बड़े वाले का थ्री बड़े उसका नेगेटिव आ जाएगा, यहाँ लिख दिया। आगे देखो माइनस टू जेड ई और यहाँ पे plus Z E by two, यहाँ पे इसे लिख देते हैं ऐसे क्योंकि हम इसको डायरेक्टली सॉल्व नहीं कर पाएंगे, एलसीएम लेके करना पड़ेगा। Is equals to minus minus plus, that will be zero point three, बड़ा कौन है जीरो पॉइंट टू, उसके साथ माइनस का साइन, यहाँ माइनस आएगा। आगे करें स्टेप बहुत simple, minus four Y E Z E common लेते हैं, ध्यान से देखना जेड ई के पास क्या है, यहाँ पे वन बाई टू, अगर जेड ई बाहर चला गया वन बाई टू बचेगा, और यहाँ पे माइनस टू। कभी भी अगर आप जैसे जेड ई बाहर लिया, पहले पॉजिटिव चीज लिखो वन बाई टू, फिर नेगेटिव माइनस टू। लाइफ में पहले पॉजिटिविटी देखो, नेगेटिविटी यहाँ तो हम छोड़ नहीं सकते, लाइफ में छोड़ दो। यहाँ पे माइनस टू है, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा is equals to minus zero point three. चले आगे, आगे चलते हैं। आगे देखो minus four Y E Z E ये रहा, इसका एलसीएम लेंगे टू, इसके पास टू है, ऊपर कुछ देने की जरूरत नहीं है, वन ही रहेगा। इसके पास टू नहीं है, नीचे वन है, जब एलसीएम लेते हैं और एलसीएम वाली चीज उसके पास नीचे नहीं है तो ऊपर देनी पड़ती है। यहाँ पे टू है, एक और टू मैं दूंगी क्योंकि इसके पास नीचे टू नहीं था ना, दैट will be ऊपर फोर हो जाएगा equal to minus zero point three. जैसे यहाँ पे टू और वन का एलसीएम टू आया, इसके पास टू नीचे था तो ऊपर कुछ नहीं देना, वन का वन रहेगा। इसके पास एलसीएम वाला टू नहीं है नीचे तो ऊपर एक टू दोगे, वो मल्टीप्लाई होगा, टू इंटू टू फोर हो गया। That will be minus four Y E plus Z E minus three by two equals to minus zero point three. Now next is बहुत ध्यान से देखना, अब मेरे पास जेड ई की वैल्यू पहले ही आ चुकी है, निकाली थी ना, दैट इज जीरो पॉइंट टू, वही यहाँ पुट कर रही हूँ, minus four Y E plus zero point two into minus three by two Equal to minus zero point three. इसमें कोई दिक्कत, बहुत सिंपल सी चीज है। देखो मेरे पास बहुत इजीली मैंने यहाँ जेड ई की क्या डाल दी, वैल्यू डाल दी। अब आगे देखो minus four Y E, right. आप इसको 0.2 को माइनस थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करो, ध्यान से देखो यहाँ पे plus zero point two, three by two is one point five into minus one point five करो equal to minus zero point three, minus four Y E, इसको सॉल्व करके आपके पास आ रहा होगा zero point three and plus minus minus बीच में minus equal to minus zero point three. बहुत ध्यान से देखना, ये प्लस जीरो पॉइंट टू, ये माइनस वन पॉइंट फाइव, जब प्लस वाला माइनस से मल्टीप्लाई होता है ना आंसर माइनस में ही आता है। जीरो पॉइंट टू को वन पॉइंट फाइव से करना जीरो पॉइंट थ्री आएगा, minus four Y E minus zero point three plus zero point three, इधर माइनस वाला उधर जाके क्या हो गया, प्लस हो गया। तो यहाँ पे वाई ई क्या बनेगा, minus four equal to zero, ये तो प्लस माइनस कैंसिल हो गए। तो यहाँ पे Y E equal to zero point minus four, zero के नीचे कुछ भी हो उसने जीरो ही बना देना है। तो यहां से वाई ई क्या आ गया, जीरो आ गया। मेरा मेन टास्क इस क्वेश्चन में ये है X E Y E Z E की वैल्यू निकालना, जिससे मैं एक्स वाई जेड अच्छे वाले निकाल पाऊंगी। ठीक है, तो मेरे पास जेड ई कितना आ गया, जीरो पॉइंट टू, मेरे पास एक्स ई कितना आ गया, निकाला नहीं अभी, मेरे पास वाई ई कितना आ गया, जीरो आ गया। ठीक है, ये दो आ चुके हैं, तीसरा निकाल सकती हूँ, बहुत इजीली निकाल सकती हूँ। मेरे पास दो इक्वेशंस थी, कौन सी वाली, तो अब एक्स ई कैसे निकालेंगे, मेरे पास ये तीन इक्वेशंस थी, राइट। आपके पास कोई भी ऐसे तीन चीजें निकालनी है, आपके पास दो आ गई हैं, तो आप थर्ड वाली आप किसी भी एक इक्वेशन में पुट करके निकाल सकते हो, सेवंथ में, एट्थ में, नाइन्थ में, आपकी मर्जी, आप जिसमें मर्जी पुट कर दो। मैं फर्स्ट वाले में पुट कर रही हूँ, टू एक्स सी, एक्स सी की वैल्यू है नहीं, टू वाई ई, वाई की वैल्यू कितनी है zero, two into zero minus Z E minus zero point two equal to zero point two, two into zero is zero, two X C plus zero, ये माइनस उधर जाके क्या हो जाएगा plus zero point two plus zero point two, so two X C is equals to plus zero लिखने का तो कोई फायदा नहीं है, equals to zero point four, X C is equals to zero point four upon two, so X C की वैल्यू भी कितनी आ गई जीरो पॉइंट टू। तो हमारे पास यहाँ पे आर वन में एक्स सी वाई ई जो कैंसिल हो गए थे ना, उससे कैलकुलेशन इजी होगी। हम आर वन are to पे ही मेरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। पहले क्या करते थे बेसिकली, हम हम आर वन निकालते थे, are to निकालते थे, यहाँ से दो इक्वेशन मिलती थी, उसको सॉल्व करके, उसको सॉल्व करने के लिए आर थ्री निकालते थे। ऐसे हम गॉस एलिमिनेशन में सीख के आए थे। बट यहाँ पे आर वन में एक्स सी वाई दोनों कैंसिल हो गए, कैलकुलेशन इजी होगी। वहां से मुझे डायरेक्टली जेड ई मिल गया था, are to में मुझे डायरेक्टली वाई मिल गया था। जैसे ही मुझे वाई जेड ई मिल गई, मुझे आर थ्री पे जाने की जरूरत नहीं है। मैं इनको एक्स सी मतलब किसी भी सेवंथ इक्वेशन या एट्थ इक्वेशन नाइन्थ इक्वेशन में डाल के एक्स सी बहुत ईजी निकाल सकती हूँ। अगर आपको कोई तीन चीजें निकालनी है, दो भी आपके पास आ जाए ना, आप इक्वेशन में पुट करके तीसरी चीज इजीली निकाल सकते हो। ठीक है, तो मेरे पास X C Y E Z E आ गई। इत, मतलब इतनी क्या जरूरत है हमें X C Y E Z E की, इसकी हेल्प से हम एक्स वाई जेड अच्छे वाले निकाल पाएंगे। अभी तो एक्स हमें टू पॉइंट एट ऐसे दे रखे थे ना, पूरे पूरे नंबर निकाल पाएंगे। ध्यान से देखना, एक्स सी कितना आ गया मेरे पास, 0.2 is equals to x minus two point eight. यहाँ पे एक्स सी की वैल्यू डाली मैंने और ये एज इट इज यहाँ पे लिख दिया। ये माइनस इधर आके क्या हो जाएगा, plus 0.2 plus 2.8 is equals to x. So x की वैल्यू कितनी बन गई, 3 बन गई कि नहीं। उन्होंने x की वैल्यू 2.8 दी थी, वो बहुत पॉइंट्स में थी, अच्छी नहीं थी। मैंने एग्जैक्ट अच्छा होल नंबर निकाल दिया, x की वैल्यू 3। सिमिलरली y में भी आप वैल्यू डालो, y की वैल्यू क्या थी, 0 इक्वल टू राइट हैंड साइड, ऐसी नोट कर दो y माइनस वन, ये माइनस वन इधर आके प्लस वन, सो y की वैल्यू क्या आ गई, 1 आ गई। x थ्री वाई वन, इसमें बताओ कोई दिक्कत है तो सिंपल है ना, बहुत इजी चीजें हैं। अगर आप ध्यान से पेशेंस से करोगे क्वेश्चन, जैसे अब यहाँ पे एक बार कर लिए, एक बार खुद भी क्वेश्चन करके देखना, बहुत इजीली क्वेश्चंस कर पाओगे। अब आगे देखो ध्यान से, z में भी यहाँ पे z ही था, यहाँ पे z e इक्वल टू क्या है, z minus one point eight, Z E की वैल्यू डाल दो 0.2 इक्वल टू z minus one point eight, ये इधर माइनस इधर आके प्लस 0.2 प्लस 1.8, तो z की वैल्यू क्या आ गई, दैट इज 2। तो मेरे पास z की वैल्यू 2 आ गई। तो जो मेरे पास आंसर्स बन रहे थे, कौन से आंसर्स दे रखे थे मुझे क्वेश्चन में, दैट इज x की वैल्यू 2.8, वो x3 है, जो अच्छा सा उसने कहा था ना इंप्रूव दिस सोल्यूशन कर दिया, 2.8 नहीं, मैंने x की वैल्यू 3 निकाल दी। y1 अच्छा था पहले से, कोई चेंज नहीं आया, y1 का 1 ही रहा। Z 1.8 इसमें अच्छा चेंज आया, दैट इज z की वैल्यू 2 आ गई। This is the improved solution, x three y one z two. Question tough बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा लेंथी है, पेशेंस से चीजें समझनी है। पहले मैं आपको पूरा समझा रही हूँ चीजें कैसे हो रही हैं, फिर आपको शॉर्टकट भी बता रही हूँ। जैसे मैंने इक्वेशंस माइनस कराई, फिर शॉर्टकट से भी समझाया, डायरेक्टली भी लिख सकते हो, ठीक है। सो पेशेंस से चीजें समझनी है। आई होप आपको क्वेश्चन क्लियर है। एक्सरसाइज में आपके पास है ये क्वेश्चंस। कई बार बुक्स में भी मिस्टेक होती है, जिस बुक से मैंने क्वेश्चन कंसीडर किया वहां पे यहाँ मिस्टेक थी जेड ई की वैल्यू में, तो आप एक बार ये नहीं ब्लाइंडली ना, बुक्स में कई बार उनमें भी प्रिंटिंग मिस्टेक होती है, ध्यान से देखना। जैसे मैंने क्वेश्चन कंसिडर किया वहां पे जेड ई की वैल्यू सिर्फ 1.8 लिखी हुई थी, z माइनस वन पॉइंट एट नहीं लिखी हुई थी। बुक्स में मिस्टेक हो सकती है, ये नहीं हर बार बुक में मिस्टेक होती है, लेकिन अगर प्रिंटिंग मिस्टेक कई बार हो जाती है तो थोड़ा सा ध्यान से क्वेश्चंस करना, ठीक है। I hope you like this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.